नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर अगर आप अपने पैन कार्ड में अपने एड्रेस का करेक्शन करना चाहते हैं किसी भी रीज़न की वजह से और यहाँ पर आपको नहीं पता कि कैसे आप यहाँ पर घर बैठे 2021 में अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से अपने पैन कार्ड में अपने एड्रेस को चेंज कर सकते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर आज की इस वीडियो में ज़रूर एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को यही बताऊँगा कि कैसे यहाँ पर आप अपने पैन कार्ड में अपने एड्रेस को ईजिली चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार एंड नॉलेजफुल होने वाला है। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इन सारे प्रोसेस को करने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा, तो सिंपली आप लोगों को उसी लिंक पे टैप कर देना है। जैसे ही आप उस लिंक पे टैप करते हैं, आप यहाँ पर देखिए यूटीआई के डायरेक्ट वेबसाइट पर आ जाने वाले हैं, जहाँ से हम इन सारे प्रोसेस को करने वाले हैं। यहाँ पर आने के बाद देखिए आपको पहला ऑप्शन देखने के लिए मिलता है पैन कार्ड अप्लाई करने के लिए, एंड यहाँ पर दूसरा ऑप्शन देखने के लिए मिलता है अगर आप फॉरेन सिटीज़न हैं तो यहाँ पर आप कैसे पैन कार्ड बनवा सकते हैं, एंड यहाँ पर थर्ड ऑप्शन है चेंज करेक्शन करने के लिए। लेकिन यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, नीचे की तरफ आना है। सबसे नीचे जब आप आएंगे तो आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है facility for address update in PAN database through e K Y C का। यहाँ पर देखिए मोड का हमें एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर हम अपने डायरेक्ट एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं ई के वाई सी के थ्रू। तो जिसके लिए यहाँ पर हमें क्लिक टू अपडेट वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। एंड जिसके बाद दोस्तों हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होता है, जहाँ पर हमसे देखिए जो भी चीज़ें मांगी जाएंगी वो अब हमें फिलअप करना है, जिसमें कि यहाँ पर ऊपर की तरफ हमें पैन नंबर अपना एंटर करना है, उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर इंटर करना है, फिर उसके बाद अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है जो कि रजिस्टर मोबाइल नंबर होने वाला है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मेल आईडी प्रोवाइड करना है। एंड उसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ G S T I N number मांगा जाएगा, तो आपको उसे छोड़ देना है। उसके बाद कैप्चे कोड मांगा जाएगा जो कि यहाँ पर दिखाई देगा, आपको वही कैप्चे कोड फिलअप करना है। उसके बाद एग्रीमेंट को आपको एक्सेप्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पे सिंपली टैप कर देना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप उसे सबमिट कर देते हैं, आपके सामने कुछ इस तरीके का वेब पेज ओपन होगा, जहां पर आपको दिखाई देगा अपना यहाँ पर सारी चीज़ों को वेरीफाई करने के लिए, जिसमें कि यहाँ पर नीचे की तरफ बस आपको जो कैप्चे कोड दिखाई दे रहा है उस कैप्चे कोड को यहाँ पर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए अपने आधार डिटेल पैन कार्ड से लेने के लिए यहाँ पर यहाँ पर देखिए इसे टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस सबमिट वाले ऑप्शन पर सिंपली टैप कर देना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आपके नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो कि होने वाला आपका आधार ई के वाई सी ओ टी पी, जो कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर भेजा गया होगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर बॉक्स में इंटर करना है। इंटर कर देने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है उस कैप्चा कोड को यहाँ पर बॉक्स में एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए एग्रीमेंट को आपको सिंपली एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है X nine three L B G two V. जिसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर लॉगिन हो जाने वाले हैं अपने आईडी में एंड यहाँ पर आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसमें कि आपको यहाँ पर address अपना पूरा एंटर करना है। नया address जो आप यहाँ पर डालना चाहते हैं उन सभी चीज़ों को अपना स्ट्रीट, लोकल एरिया या फिर जो भी चीज़ें हैं, विलेज है, टाउन है, स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट है, सभी चीज़ों को आपको लाइन से इंटर कर देना है। कर देने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद यहाँ पर आपका फॉर्म address अपडेट के लिए यहाँ पर पैन कार्ड में यहाँ पर ईजिली अप्लाई हो जाने वाला है। एंड यहाँ पर दोस्तों 10 दिनों के अंदर अंदर आपके पैन कार्ड में यहाँ पर यूटीआई के थ्रू ईजिली यहाँ पर आपका address अपडेट कर दिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से अपने यहाँ पर पैन कार्ड में अपने address को ईजिली अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।